बात करूं तो हमने कल जो है, हाँ <clears throat> मैंने कहा कल की अगर हम बात करें तो कल हमने याद किया था स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो books and authors है ना ये, वो मैंने आपको याद करवाए थे और उम्मीद है कि सारे आपको याद होंगे भी एक तरह से। ये मैं थोड़ा उसी कड़ी में आगे चलूंगा और मैं चाहता हूं कि दो मिनट में मैं मेरी एक बार रिदम बना लूं और रिदम कुछ इस तरीके से बना लूं कि मैं ये पूछना चाहता हूं, मैं ये पूछना चाहता हूं, दिख जाएगा लिखा हुआ शायद, देख लेते हैं एक बार, दिख जाएगा जी। हाँ, मैं पूछना ये चाहता हूं कि एक ए, ए, क्या बोलते हैं ये वो one century is not enough, ये किसके द्वारा लिखी गई थी बाबा? जल्दी कमेंट करिएगा ताकि मेरी रिदम बन जाए एक बार पढ़ाने की। जी बताइए, बताइए क्या करेंगे ये? मैंने कहा one century is not enough, ये एक ऐसी बुक थी जो किसी के द्वारा लिखी गई थी। आप आंसर स्टार्ट कर चुके हैं, आपका आंसर बिल्कुल सही है, सौरव गांगुली है, बिल्कुल सही है जी। ये कौन सा था? सौरव गांगुली है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो ठीक है जी। मैं पूछता हूं आपसे, serve to win, serve to win, ये बता दो। मैंने कहा serve to win, serve to win, लिखा हुआ थोड़ा सही नहीं दिख रहा होगा, यहां लिख लेते हैं, एक्चुअल में ये थोड़ा सा इसका रह गया है, ऐसा ये मामला ही है। मैंने कहा सर्व टू विन, एक ये मैंने करवाई थी जी, याद आपको, बिल्कुल सही है, नोवाक जोकोविच, ये परफेक्टली सही है मेरे भाई। मैं पूछना चाहूंगा कि प्लेइंग टू विन, पूछना चाहूंगा प्लेइंग टू विन ये किसके द्वारा लिखी गई थी, ये जल्दी बताइएगा ये। हाँ वो सही है, नोवाक जोकोविच, बिल्कुल ठीक है ये, ये बता दीजिए किसके द्वारा लिखी गई थी प्लेइंग टू विन, बिल्कुल सही है, परफेक्ट है, आंसर आना स्टार्ट हो चुका है, बिल्कुल सही है। क्या था? साइना नेहवाल, परफेक्टली सही है बाबा ये। और मैं पूछना चाहूंगा अनगार्डेड, अनगार्डेड ये किसके द्वारा लिखी गई थी ये अनगार्डेड, ये बता दीजिए जी। अनगार्डेड साइना नेहवाल बिल्कुल सही है, नीचे वाले का ये बिल्कुल परफेक्टली सही है, इसका बताइए आप तो ये अनगार्डेड, अनगार्डेड बिल्कुल सही है, मिताली राज परफेक्टली सही है बाबा ये कौन सा था? मिताली राज। ये एक दो और पूछ लेता हूं ये, एक था प्लेइंग my style, style वाला पूछ रहा हूं आपसे मैं, ये ये बता दीजिए किसके द्वारा था प्लेइंग my style, style वाला किसके द्वारा लिखा गया था ये? हाँ स्टाइल वाला लिखा गया था कपिल देव के द्वारा, परफेक्टली सही है जी। अच्छा अगर वो प्लेइंग my वे था ना, वे एक वे वाला भी तो था ना इसमें, ये याद आ रहा है ये वो किसके द्वारा लिखी गई थी? वे वाला, वे वाला बता दीजिए, प्लेइंग my वे, मैंने कहा वो वे वाला किसके द्वारा था? बिल्कुल सही है भूटिया साहब आपका जतिन ठीक है जी, पीयूष बिल्कुल सही है, सचिन तेंदुलकर था जी, ठीक है। इसका मतलब चीजें याद तो है थोड़ी थोड़ी तो ये। मैंने कहा पूछ लेता हूं एक बार, एस अगेंस्ट ऑड्स एक ऐसी बुक थी जी, एस अगेंस्ट ऑड्स ये किसके द्वारा लिखी गई है? एस अगेंस्ट ऑड्स किसके द्वारा? सानिया मिर्जा, बिल्कुल सही है मेरे भाई, इसका मतलब चीजें याद तो है। सानिया मिर्जा बिल्कुल सही है मेरे भाई, ठीक है जी, ठीक है, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही है। कौन सा होगा? सानिया मिर्जा ही। एक लास्ट और पूछ लेता हूं ये, तब तक रिदम हमारे बन जाएगी। लास्ट पूछ लेते हैं और पूछ ये लेते हैं कि कौन सा पूछ सकता है एग्जाम में अभी। अ, इसको छोड़िएगा, एक बुक थी हमारे पास में, वो याद है, हाँ हालांकि नहीं पूछेगा लेकिन फिर भी, ऑल राउंड व्यू ये किसके द्वारा लिखी गई थी बताइए? All round view, all round view बिल्कुल सही है, किसके द्वारा? इमरान खान के द्वारा। और नो स्पिन किसके द्वारा थी? नो स्पिन, बस इसके बाद एक पूछूंगा फिर स्टार्ट कर दूंगा आज का पॉइंट ये। नो स्पिन बता दो जी, no spin, no spin, no spin, Shane Warne, perfectly सही है, बिल्कुल सही है। एक और पूछ लेता हूं, test of my life, the test of my life, एक बुक और थी लास्ट में ही है बस, इसके बाद नहीं है क्योंकि सारे सही जा रहे हैं, इसका मतलब कोई सेंस नहीं पूछने का। फिर ये टेस्ट ऑफ my life जो है वो किसके द्वारा लिखी गई थी ये बता दीजिएगा एक बार। टेस्ट ऑफ my life ये बिल्कुल सही है, युवराज सिंह। चलते हैं आज का, और मैं बता दूं आपको कि पॉइंट लिखा है कि नवंबर 2021 से लेकर, नहीं ये अक्टूबर से है, ये इसको हमने अक्टूबर कर दिया जी आज, पहले ये नवंबर का बनाया हुआ था, अब मैंने इसको अक्टूबर 2021 से लेकर अगस्त अभी फिलहाल जो है 2022 तक हमने कर दिया। जैसे ही सितंबर की अपडेट होगी हम सितंबर वाले भी करवा देंगे आपको ये, तो उसकी टेंशन मत लेना। जैसे अक्टूबर की होगी तो अक्टूबर के महीने में, मतलब अक्टूबर के नवंबर की स्टार्टिंग में होगी एक तरह से वो, तो सितंबर वाली है, जैसे ये महीना एंड होता है, जैसे डेटा आता है वो हम करवा देंगे ये। तो फिलहाल देखिएगा, आपको मैं बता दूं यहां से ये कि देखो जो फिक्स है ना बुक्स, ये जो फिक्स books and authors है वो तो सारे आपके दिमाग में ऐसे चले जाएंगे जैसे मैंने अभी पूछा ना आपको ये, मैंने कहा जो मैंने पूछा अभी आपको ये, आप सारे नाम बता रहे थे ये। करंट वाले में पता है क्या चीज है ये, करंट वाले में जो काम करना हमें वो काम ऐसा करना है क्योंकि ज्यादा जो क्वेश्चन है वो करंट के पूछे जाने हैं, लेकिन मैंने कहा कि कोई कह नहीं सकता कि जी आ, ट्विटर वीडियो डिसेबल, ये क्या हुआ? वीडियो चल रहा है ना, एक बार जरा कमेंट करना। ये डिसेबल्ड कैसे लिखा हुआ है, एक बार कमेंट करिएगा जरा। ये हाँ चल रही है, ये चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो मैं बता दूं ये कि इसमें बताया क्या होगा, ये इसमें आपको नाम याद नहीं करना, खेल पूरा यही है कि क्या पढ़े और कैसे नहीं पढ़े, क्या नहीं पढ़ना, जो भी है पॉइंट है एक तरह से ये। मैंने कहा ये चीज इसमें मैटर करती है, ये जितना फिक्स है वो तो सारे आपको याद आ जाएंगे। ये जैसे मान लो मैं सरोजनी नायडू को याद कराऊंगा, एक मिनट के लिए सोच लीजिए मैंने पांच से छह बुक आपको याद करवा दी। मान लीजिए मैं अब्दुल कलाम आजाद, जो अपने एपीजे अब्दुल कलाम है ये, मैंने कहा मान लीजिए मैं अगर एपीजे अब्दुल कलाम एक तरह से ये, मैंने कहा अगर मान लीजिए मैं उनकी याद करवाता हूं आपको, मान लीजिए बारह या तेरह चौदह पंद्रह जो भी है, आपको सारी याद आएगी। हमें जो करंट वाला पॉइंट है ना उसके ऊपर कैसे काम करना वो चीज समझिएगा आप ये कि इसमें क्या होगा। जैसे मैं आपको याद करवा रहा हूं ना, ये जैसे मैं आपको याद करवा रहा हूं, आप एग्जाम में आपका डायरेक्टली आंसर ऐसे क्लिक होगा। ये यहां काम दूसरा चलता है एक तरह से ये। तो देखिएगा एक बार ये, मैंने कहा बात करते हैं क्लास नंबर टू के अंदर स्टार्ट करने जा रहे हैं हम ये। मैंने कहा पॉइंट टू पॉइंट समझिएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि लिखा है कि current books and their authors November 2021, sorry एक अक्टूबर 2021 से लेकर अगस्त 2022 तक का डेटा अभी हम फिलहाल यहां पर कर रहे हैं इस जगह। और ये बुक्स ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये इनमें से उठाने के पूरे चांस रहते ही रहते हैं कि कोई ना कोई पूछ ही ली जाती है। देखिएगा आपके पास लिखा पहला the Ambuja story, मैंने कहा क्या लिखा, अंबुजा स्टोरी है, और ये लिखी गई थी नरोत्तम, किसके द्वारा, नरोत्तम शेख सरिया के द्वारा। ये किसके द्वारा, नरोत्तम शेख सरिया के द्वारा लिखी गई थी। जैसे मैं याद करवा रहा हूं पॉइंट बस दिमाग में वैसे ही जाना चाहिए, आप एग्जाम में क्वेश्चन जब करेंगे ना ये आप ऐसे ही कर देंगे जी। ये मैंने कहा देखिएगा ये पॉइंट टू पॉइंट समझिएगा ये कैसे करेंगे ये। देखो जी अंबुजा सीमेंट आती है क्या, बोले कि जी आती है। अरे अंबुजा सीमेंट आप लेने जा रहे हैं, घर वालों ने फोन किया, बोले बेटा ध्यान रखियो, क्या थोड़ा सीख ले, सरिया भी लाना था तेरे को, ये साथ में छत भरनी है ना, बोली हाँ। अरे छत भरनी है तो भाई सरिया तो चाहिए क्या, बोले कि चाहिए। किसके साथ में, अंबुजा सीमेंट के साथ में ही है। तो ये कहना चाह रहा अंबुजा जो स्टोरी है वो किसके द्वारा, शेख सरिया के द्वारा लिखी गई थी एक तरह से। किसके द्वारा, शेख सरिया के द्वारा। अरे सीख ले कुछ, सरिया भी चाहिए। तो मैंने कहा किसके द्वारा, शेख सरिया के द्वारा। ये पॉइंट क्या है, बैचलर डैड तुषार कपूर। ये तुषार कपूर की बहन है, ए, क्या नाम है इसका, ये वो जो अभी मतलब कि शादी भी नहीं हुई एक तरह से, और बड़ी वो क्या बोलते हैं एक तरह से यार, ये ए, काफी सारे उसके वो चलते भी एक तरह धारावाहिक है, क्या नाम है उसका जरा बताएंगे एक तरह से ये।
मैंने कहा तुषार कपूर की जो बहन है एक तरह से ये, उसका नाम क्या है ये? तुषार कपूर की जो बहन है, हाँ एकता कपूर, परफेक्टली सही है जी है। मैंने कहा एकता कपूर ये देखो जी शादी की नहीं है और शादी नहीं की नहीं है तो बेचारा देखो जी तुषार कपूर नहीं है, क्या हुआ ये बैचलर ही पिता बन गया। अब क्या करे भाई, और यही ऑप्शन बचा है एक तरह से ये। मैंने कहा पॉइंट को समझिएगा ये, मैंने कहा मैंने कहा पॉइंट को समझिएगा, मैं कहना क्या चाह रहा हूं, ये मैं कहना ये चाह रहा हूं कि तुषार कपूर की बहन कौन है, बोले कि जी एकता कपूर की शादी हुई नहीं हुई, अब उसकी शादी नहीं होती इसकी शादी कहां से हो, बेचारा बैचलर रह गया जी ये। और मैंने कहा बैचलर तो रहा जो रहा, डेढ़ और बन गया ये, अब क्या करे भाई, बनना ही पड़ेगा, दीदी की शादी नहीं हो रही। तो बैचलर डेड किसके द्वारा, तुषार कपूर के द्वारा। ये द मिडवे बैटल, ये कौन सी है, द मिडवे बैटल, और ये लिखी गई है गौतम चिंतामणि। मैंने कहा किसके द्वारा, गौतम चिंतामणि के द्वारा ये। अब बोले इसको कैसे याद करें, देखो जी मान लो बीच रास्ते में, ये बीच रास्ते में मान लो जी गौतम, गौतम जानते हैं, नाम सुना होगा अडानी जी का एक तरह से ये। मैंने कहा मान लो अगर उनको बीच में मतलब एक तरह से क्या करनी चाहिए, बैटल करना पड़ गया। बैटल मतलब समझते, संघर्ष, युद्ध एक तरह से ये। अब ये बीच में, बीच रास्ते में भाई साहब बोले कि मैं तो फंस गया, बोले कि बिजनेस करके ये। इधर मोदी जी कह रहे हैं ये, और देखो क्या कह रहे हैं ये, मोदी जी कह रहे हैं गौतम चिंता मत करियो, मैं बैठा हूं ना। मैंने कहा देखो ये गौतम चिंता मत करियो, चिंता मत लियो। मैंने कहा चिंता मत करियो, मैं बैठा हूं, मिडवे बैटल बीच में है ना, तो टेंशन मत लियो, तो बैटिंग करता रहे बोले कि ये। तो मिडवे जो बैटल है यानी बीच में फंस गया बंदा ही, बीच रास्ते में ये। अब कह रहा है कि मुझे तो संघर्ष करना पड़ रहा है, ना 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 ना, तेरे को नंबर वन लाके छोड़ेंगे, चिंता मत करियो। तो ये तो चिंता मणि के द्वारा लिखी गई है कौन सी, मिडवे बैटल। ये लिखा है इंडियन इनिंग्स, ये यह अयाज, अयाज मेमन के द्वारा, ये किसके द्वारा, अयाज मेमन के द्वारा। ये Indian innings, journey of Indian cricket from 1947, ये कि 1947 से लेकर अब तक क्या यात्रा रही है भारतीय क्रिकेट की। इसने क्या किया, जैसे ये बुक मार्केट में आई नहीं है तो ये बड़े विवाद खड़ा कर दीजिए बुक की, और इतने विवाद खड़े किए कि बीसीसीआई ने इनको मेमो दे दिया। देखो जी ये मैंने कहा इन्होंने क्या किया कि इंडियन इनिंग से जितने भी इंडियन पारियां जो खेली गई एक तरह से ये, उनमें क्या क्या मामला, किस किस के साथ क्या क्या घटा ये। और मैंने कहा जैसे ये बुक मार्केट में आई ना, मैंने कहा इसको क्या दे दिया गया है बाबा, मेमो दे दिया गया। बोले भाई आपकी हिम्मत कैसी वैसे करने की एक तरह से ये। तो अयाज मेमन के द्वारा इंडियन इनिंग्स लिखी गई है। पॉइंट क्या है, वाटर सैड ये। मैंने कहा ये किसके द्वारा, मृदुला रमेश के द्वारा। ये देखो मृदु का मतलब होता है सॉफ्ट, मैंने कहा मृदु का अर्थ क्या निकलता है, सॉफ्ट निकलता है। घर में मान लो कोई बुजुर्ग व्यक्ति है, उसका स्वभाव ही कैसा है जी, मृदु है, मृदु यानी सॉफ्ट है एक तरह से ये। वो कोई भी चीज लाने के लिए कहते हैं नहीं ये तो ला देते हैं ये। क्या मान लो पानी लाने के लिए कहे, ले ले लो जी पानी पी लो एक तरह से ये। अगर वो कहेगा जी कुटिया चाहिए मुझे तो कुटिया भी दे देते हैं ये। लेकिन कब, स्वभाव कैसा होना चाहिए, मृदु स्वभाव होना चाहिए, यानी कि सॉफ्ट होना चाहिए, तब तो उनको पानी भी लाकर दे देता बंदा और क्या देता, कुटिया भी देता। यानी वाटर सेट किसके द्वारा? मृदुला रमेश के द्वारा। ये पॉइंट क्या है? दिल्ली। और लिखा है कि सोलिलोक्वी, सोलिलोक्वी का मतलब होता है अकेले वार्तालाप करना। ये अब दिल्ली में क्या हुआ कि जी कांग्रेस के जो अजय माकन है, नाम सुना होगा आपने ये, जिनको अभी राजस्थान का प्रभारी बना रखा है कांग्रेस के अंदर ही। तो ये यहीं पर अब अकेले बैठे दिल्ली के अंदर किससे बातें करें, अकेले बातें करते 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 एक दिन हुआ, बोले क्यों ना एक काम करते हैं क्या कि दिल्ली में अकेले बैठे खुद से बातें करते रहते, एक काम करते माकन साहब को टिका देते हैं जी, कहाँ, राजस्थान के अंदर ये। तो ये कहना चाह रहा है कि एम मुकंदन, मैंने कहा क्या है, एम मुकंदन, मुकंदन, मकंदन यानी माकन, माकन जो है ना माकन को दे देते हैं जी एक तरह से ये क्या ये राजस्थान माकन को ही संभला दो ये। तो मैंने कहा दिल्ली में अकेले अकेले बैठे बैठे बोर हो रहे थे ये, तो किसी ने कहा एक काम करो ये माकन को दे दो काम ये, तो ये हाँ ये राजस्थान का ये संभाल लेंगे ये, तो माकन को दे दो यानी मुकंदन, ये ये बैठेगा पॉइंट ये। अब देखो आपके दिमाग पता क्या चीज आएगी, मैंने कहा एग्जाम में किस तरीके से हिट करेगा ये, इसका लाइव एग्जाम्पल भी मैं आपको दिखाऊंगा, जैसे मैं एक बार ये करवा दूं ये आप डायरेक्टली हिट ऐसे ही करेंगे कि जी इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है। ध्यान रखना इसमें आपको ये रटना नहीं है, याद भी नहीं करना है ये कौन सा कि जी ये इसके द्वारा लिखी गई है, कुछ नहीं है, ये पॉइंट ऐसे पकड़ेंगे आप, ये आपके पास जैसे लिखा हुआ आएगा नहीं, आपका दिमाग सीधा क्लिक करेगा एक तरह से उसी पॉइंट के ऊपर। ये देखिएगा अंबुजा स्टोरी नरोत्तम सेकसरिया कैसे लिंक किया था जरा बताएंगे एक नंबर पॉइंट को आप ये जल्दी जल्दी कमेंट करिएगा और देखते हैं कि किसका आंसर सबसे पहले स्टार्टिंग में आता है जी। मैंने कहा the Ambuja story, Ambuja story किसके द्वारा? नरोत्तम सेकसरिया के द्वारा लिखी गई है। और मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि किस तरीके से हमने इसे लिंक किया है। ये पहले एक नंबर का आप बता दो जी, बिल्कुल सही है, आप कमेंट करते रहिए, मैं फिर कह रहा हूं आप क्वेश्चन देखेंगे आपका डायरेक्ट हिट आ जाए, डायरेक्ट दिमाग में जाएगा परमानेंट, बिल्कुल सही है। अरे भाई थोड़ा सीख ले, सरिया भी लाना था अंबुजा सीमेंट के साथ में ये, तो मैंने कहा किसके द्वारा? सेकसरिया के द्वारा। ये सेकंड क्या है? तुषार कपूर बैचलर ही डेड क्यों बन गया भाई? उसके पीछे वजह थी है, और वो वजह क्या थी? क्योंकि भाई बहन ने शादी नहीं की तो ये कह रहा है मैं तो बैचलर रह गया। अब भाई शादी वैसे नॉर्मल फिर वो दूसरे तरीके से करनी पड़ती है, तो फिर डेड बनना ही पड़ेगा ये। मैंने कहा बैचलर डेड कौन? तुषार कपूर। ये तीसरा बताइए मुझे ये the the Midway battle Modi's roller coaster second. ध्यान रखना ये याद नहीं करना आपको, ये ये जो चीजें लिखी है ना ये याद नहीं करनी है, जो मैं याद करवा रहा हूं वही चीज एग्जाम में आएगी आपके। ये गौतम चिंतामणि है, थर्ड नंबर बता दो आप तो ये। हाँ मैंने कहा थर्ड नंबर पॉइंट ये Gautam Chintamani, the Midway battle, Gautam Chintamani. हाँ बिल्कुल सही है। अरे गौतम चिंता मत करे, तो बीच रास्ते में मतलब बैठा सब वो कह रहा है मैं तो बीच में फंस गया, बोलेगी ये मैं तो बीच में फंस गया, बोले कि आप तो मुझे कह रहे थे, बोले कि मामला बढ़ा देंगे बढ़ा देंगे, तो मुझे संघर्ष करना पड़ रहा, तो चिंता मत कर मैं बैठा हूं ना। ये चिंतामणि के द्वारा द मिडवे बैटल। ये चार नंबर बताइए, इंडियंस इनिंग्स, इंडियन इनिंग्स, हाँ बिल्कुल सही है भाई। जैसे ही मार्केट में आई ना, क्या दे दिया गया इसे? मेमो दे दिया गया जी। मैंने कहा क्या दे दिया गया इसे? मेमो दे दिया गया। क्यों दे दिया गया भाई? सारी भारतीय पारियों के बारे में बता दिया कि जी वहां ऐसा विवाद हुआ था, वहां ये हुआ था, बीस ले मेमो, कारण बता इसका, बोले क्यों दिया तुमने ऐसा ये। मैंने कहा ये हो गया पॉइंट इस तरीके से। पांच नंबर बताओ जी, मृदुला रमेश, ये बताइए। मैंने कहा इसका बताइए, मैंने कहा वाटर सैड मृदुला रमेश, यह पॉइंट आपके पास लिखा। बिल्कुल, मृदु यानी क्या होता है? सॉफ्ट। अरे जिसका सॉफ्ट स्वभाव होता है घर के अंदर उसको क्या पानी भी ला देते हैं, वो अगर कहे कि जी कुटिया तो कुटिया में भी सुला देते हैं ये, लेकिन स्वभाव कैसा होना चाहिए? मृदु होना चाहिए, यानी कि मृदुला के द्वारा लिखी गई वाटर सेड ये। फिर लिखा छह नंबर पर दिल्ली असोली लोकवी। अब अकेले वार्तालाप कर रहे थे दिल्ली में बैठे बैठे, अब कहीं जाना होता नहीं माकन साहब कहीं है, तो किसी ने कहा एक काम कर दो इनको दे दो, बोलेगी क्या दे दो? राजस्थान दे दो ये। तो मैंने कहा दे दो, दे दो यानी कि दे दो जी ये किसको? माकन साहब को, यानी मुकुंदन ये। तो ये मुकुंदन के द्वारा लिखी गई है। पॉइंट क्या है? वो लिखा है कि प्रार्थना बत्रा, क्या है? प्रार्थना बत्रा, और ये है इनके द्वारा जो लिखी गई है वो है गेटिंग द ब्रेड. क्या लिखी गई है? गेटिंग द ब्रेड. ये कैसे याद करेंगे? पॉइंट ये है, ये देखिएगा एक बार, ये कैसे याद करेंगे। बत्रा सिनेमा का नाम शायद आप में से एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो सबने सुना है ये बत्रा सिनेमा, दिल्ली का मुखर्जी नगर का एक तरह से ये, ऐसा आपने अच्छा खासा सुना होगा ये। अब वहां पर क्या करते हैं, कई भिखारी जैसे आ जाते हैं सुबह सुबह प्रार्थना करते हैं कि हे भाई साहब कोई तो दो रुपए दे दो, कोई पांच रुपए दे दो ये, और कुछ ना कुछ मिल ही जाता है, कोई ब्रेड मिल जाता है किसी को, किसी को कुछ और मिल जाता है ये। तो देखो जी बत्रा सिनेमा पर ये, मैंने कहा बत्रा सिनेमा पर जब वहां पर कई भिखारी जब प्रार्थना करते रहते कि हे भगवान कुछ तो मिल जाए, कुछ तो मिल जाए, और मिल जाता है, ब्रेड वगैरह मिल जाता है एक तरह से, उनको कोई दे देता है ये। तो मैंने कहा ब्रेड का मतलब क्या होता है? ब्रेड ये। मैंने कहा गेट का मतलब क्या होता है? मिलना। ये लो जी गेटिंग द ब्रेड ये। मैंने कहा बुक क्या है? गेटिंग द ब्रेड ये। और मैंने कहा ये लो जी मिल गई एक तरह से ये, हाँ हाँ ब्रेड मिल गई आज तो खाने के लिए एक तरह से। एक प्रार्थना कर रहा था बत्रा सिनेमा पर एक तरह से ये, बोले कि दे दो दे दो ये। तो गेटिंग द ब्रेड किसके द्वारा? प्रार्थना बत्रा के द्वारा। ये ऑपरेशन कदम <coughs> ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना ये।
ऑपरेशन खत्म। ये लिखा गया आरसी गंजू और अश्वनी भटनागर के द्वारा। ये किसके द्वारा? आरसी गंजू और अश्वनी भटनागर के द्वारा। ये बोले कि जी याद कैसे करें ये? देखो जी किसी को पता चला, बोले कि जी वहां तो गांजा पीते हैं। बोले अच्छा भट्ठा बुला देंगे, भट्ठा। सरकार ने ये कहा। किसी ने कहा अरे वहां तो गंजू यानी कि गांजा। किसी ने कहा कि रे वहां तो बोले कि गांजा ही गांजा चलता है। बोले कि अच्छा, सरकार ने किसी, सरकार के किसी अफसर ने कहा, बोले भट्ठा बुला देंगे, भट्ठा वहां पर, टेंशन मत लो। और भाई साहब भट्ठा बुलाया ये कैसे? ऑपरेशन को खत्म करके ये। मैंने कहा कैसे? मैंने कहा किसी को पता चला, मैंने कहा पॉइंट टू पॉइंट समझिएगा। मैंने कहा आर सी गंजू, अरे भाई क्यों बीच में आता है ये? हाँ आरसी गंजू, ये मैंने कहा क्या कहना चाह रहा आरसी गंजू और कहना चाह रहा अश्वनी भटनागर के द्वारा ऑपरेशन खत्म। बोले कि जी किसी ने कहा यार भाई साहब वहां तो गांजा ही गांजा चल रहा है ये। बोले अच्छा, बोले ठीक है जी। सरकार ने ऑपरेशन चलाया और चलाते ही क्या कर दिया, वहां भट्टा बुला दिया। अब भट्टा बुलाने का मतलब खत्म ही कर दिया एक तरह से उसको ये। तो ये लिखा गया आरसी गंजू एंड अश्विनी भटनागर के द्वारा। ये पॉइंट क्या है? अमिताभ घोष, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इसके चांस हो सकते हैं आने के। ये लिखा द लिविंग माउंटेन, ये बुक है जी। बुक का नाम क्या है? ये है द लिविंग माउंटेन। ये अब बोले इसको याद कैसे करें? ये अमिताभ का बच्चन का नाम तो सबने सुना होगा आपने एक तरह से। ये मैंने कहा अमिताभ बच्चन का नाम तो आपने सबने सुना होगा, बोला कि जी सुना है। ये अमिताभ जो है ना ये, अब अमिताभ को रहने के लिए ऐसा तो है नहीं कोई छोटे से कुटिया मिल जाए, नहीं जी पार नहीं पड़ेगी इनको तो। ये कहाँ रहना है? माउंटेन, पर्वत पर रहना है जी। पर्वत जैसे खुद पर्वत पर ही रहेगा आदमी ये। तो मैंने कहा लिविंग माउंटेन यानी कहाँ रहना? पर्वत पर। ये कौन? अमिताभ बच्चन ये। तो मैंने कहा ये अमिताभ घोष के द्वारा लिखी गई है। पॉइंट क्या है? उमा दास गुप्ता, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ये, इनके द्वारा लिखी गई है अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन। ये क्या कहना चाह रहा है? अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन, ये अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन। पहले तो मुझे बता दो श्री, मैंने कहा श्री निकेतन का मतलब क्या होता है? ये श्री निकेतन का अर्थ क्या समझते हैं आप? ये श्री निकेतन या निकेतन का अगर आप मीनिंग समझ पाए तो ये तो इसका कनेक्शन और भी खतरनाक लेवल पर कर देंगे हम। ये नहीं समझेंगे तो भी कर देंगे और समझोगे तो और ज्यादा अच्छा कर देंगे जी। बताइए, मैंने कहा उमा दास गुप्ता के द्वारा ये लिखी गई है श्री निकेतन, मतलब कि हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन। ये श्री निकेतन का मीनिंग क्या होता है एक तरह से ये? हाँ श्री निकेतन ये बिल्कुल सही है जी। ये निकेतन यानी कहते हैं ना सदन, घर, इस तरीके से ये आश्रम कह सकते हैं, घर कह सकते हैं। अगर आप हिस्ट्री उठाकर देखेंगे ना, ये आप अगर इतिहास उठाकर देखेंगे, हिस्ट्री यानी कि इतिहास, इतिहास उठाकर देते देखेंगे तो कई वंश ऐसे हुए हैं जिनके दास भी थे जी। मैंने कहा कई वंश ऐसे हुए हैं जिनके दास भी थे। गुप्त वंश है ना, बोले कि जी हाँ इनके भी दास थे ये। मैंने कहा इनके भी कई दास थे, तो मैंने कहा ये उमा दास गुप्ता के द्वारा लिखी गई है आ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन। ये पॉइंट क्या है कि चार लिखी है। फिर एक बार और रिपीट कर देता हूं ये कि टेंशन में मत आ जाना, क्योंकि ये नाम क्या है, अटपटे है ये। लेकिन मैंने कहा जिम्मेदारी मेरी है, आप भूलने की कोशिश करना। मैं जैसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसमें डालूंगा आप खुद कहेंगे कि जी हाँ इसका आंसर ये, इसका आंसर ये, इसका आंसर ये, इसका आंसर ये। बस जब कमेंट मांगू वहां कमेंट कर देना, बस इतना काम करना, नोट करने की भी जरूरत नहीं पड़ने दूंगा मैं ये। बताइए आप, ये नंबर वन पर लिखा है प्रार्थना बत्रा, इनके द्वारा लिखी गई है गेटिंग द ब्रेड. ये सेकंड नंबर है ऑपरेशन खात्मा या खत्म, मैंने कहा ये लिखी गई है आरसी गंजू और अश्वनी भटनागर के द्वारा। तीन नंबर पर है Amitav Ghosh the living mountain, इनके द्वारा लिखी गई है। और मैंने कहा उमा दास गुप्ता के द्वारा, मैंने कहा कहना चाह रहा है कि अ हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन, ये, ये इतने पॉइंट यहां लिखे हैं। बता दीजिए एक नंबर का मतलब कैसे कनेक्शन हमने किया था जी एक तरह से ये। हाँ बिल्कुल सही है, परफेक्टली सही है। मैंने कहा बत्रा सिनेमा पर वहां देखते नहीं है कई भिखारी होते हैं भीख मांग ले, अरे भाई दे दो दे दो, उनको मिल ही जाती है ब्रेड वगैरह तो मिल ही जाती है, नॉर्मल बात है एक तरह से ये। तो मैंने कहा गेट द ब्रेड, नहीं ब्रेड तो मिल ही गई एक तरह से, प्रार्थना कर रहे हैं जी बत्रा सिनेमा पर वहां खड़े खड़े एक तरह से ये। उसके बाद देखो सेकंड नंबर पर ये, सेकंड नंबर पर कह रहे हैं बिल्कुल सही है भाई कि सरकार को किसी ने कहा, बोली भाई वहां गांजा मिलता, बोले अच्छा ऑपरेशन चलाया सरकार ने और कैसे खत्म किया, बट्टा बुलाकर, यानी कि भटनागर ये। तो आरसी गंजू और अश्विनी भटनागर कहा, मैंने कहा ऑपरेशन खत्म। ये लिखा है तीन नंबर ये अमिताभ घोष, क्या लिखा है अमिताभ घोष, इसका बताइए कैसे लिंक करेंगे हम ये अमिताभ घोष, ये गांजा वाला बत्रा सिनेमा, ठीक है ठीक है, इसका बता, बिल्कुल सही है। मैंने कहा अमिताभ बच्चन भाई पहाड़ जैसा है तो पहाड़ पर ही रहेगा, यानी कि लिविंग माउंटेन ये। उसके बाद देखो चार नंबर ये उमा दास गुप्ता ये, मैंने कहा उमा दास गुप्ता जो है वो कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। मैंने कहा उमा दास गुप्ता ये, हाँ इसका बता दीजिए जी, हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन ये, हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन ये बिल्कुल सही है, अमिताभ बच्चन वाला था ये, ठीक है अमिताभ घोष हो जाएगा ये, ठीक है हाँ। और ये पॉइंट आपका यहाँ तक ठीक चल रहा है जी, इसका बताइए आप तो चार नंबर का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बिल्कुल सही भाई। इतिहास में आप उठाकर देख लो जितने भी घर हुए हैं ना ये, उनके घरों में, चाहे वो आप गुप्त वंश का देख लो चाहे किसी वंश का देख लो, उनके सबके दास थे जी। तो उमा दास गुप्ता ये किनके द्वारा, उमा दास गुप्ता के द्वारा लिखी गई है हिस्ट्री ऑफ श्री निकेतन ये। आगे फिर चलते हैं, याद करते चंद्रचूर घोष ये, इनके द्वारा लिखी गई है बॉस, ये लिखी गई है बॉस। ये जो ऐसा हाईलाइट कर रहा हूं ना वही चीज याद करनी है, ये आगे वाला पॉइंट है ना ये याद नहीं करना, वही पूछता है ये। मैंने कहा और ये पूछेगा तो ये तो आएगा ही है, चंद्रचूर घोष ये। देखो जी बीजेपी पार्टी ने आते ही ये घोषणा कर दी, बोले कि जी तुमने तो सपने चकनाचूर कर दिए, और बार बार बीजेपी की पार्टी जो है एक तरह से ये, मैंने कहा जनरली जो है वो एक ही व्यक्ति का नाम लेती है, बताओ किसका लेती है ये, मैंने कहा एक ही व्यक्ति का, ज्यादातर उसी का नाम लेती है। बोले कि जी आपने तो उनके सपने ही चकनाचूर कर दिए एक तरह से ये। मैंने कहा बताइए किसकी बात करती है ये? बिल्कुल सही है। मैंने कहा देखो जी हाँ साउंड ये भी आ सकता है, गौ सर बहुत सही है। मैंने कहा, मैंने कहा तुमने तो सपने ही चकनाचूर कर दिए एक तरह से ये। किसके कर दिए? सुभाष चंद्र बोस के ये। देखो जी ये, मैंने कहा किसके? सुभाष चंद्र बोस के ये। सुभाष चंद्र बोस के क्या कर दिए? सपने चकनाचूर कर दिए तुमने तो एक तरह से ये। नेताजी के सपने चकनाचूर कर दिए तुमने तो एक तरह से ये। तो चंद्रचूर घोष किसके द्वारा, सॉरी ये चंद्रचूर घोष के द्वारा बॉस लिखी गई है ये। पॉइंट क्या है? आकाश कंसल, ये भी अच्छी है ये। लिखा है द क्लास ऑफ 2006। अब बोले इसको याद कैसे करें ये? देखो जी इसको ऐसे याद कर लो ये। कैसे? आप, आपने इंस्टीट्यूट का नाम सुना होगा, एलन सुना होगा, आकाश सुना होगा, बंसल सुना होगा। पहले बंसल का बड़ा नाम चलता था एक तरह से ये। तो देखो जी ये क्या करते हैं, मैंने कहा ये क्लास वगैरह देते हैं ये। क्या देते हैं ये? क्लास वगैरह देते हैं ये। कौन देता है? मैंने कहा आकाश हुआ, कंसल यानी बंसल, आकाश हुआ, बंसल हुआ, ये सब क्या देते हैं? क्लास ही तो देते हैं एक तरह से ये। तो the class of two double zero six यानी कि किसके द्वारा? आकाश कंसल के द्वारा। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना ये। ऋचा मिश्रा के द्वारा लिखा गया है unfilled barrels India's oil story, यानी unfilled barrels India's oil story. देखो जी कोई आदमी जब रिच होता है ना ये, यानी कि धनी होता है ये, जब आदमी रिच होता है यानी कि धनी होता है ना ये, तो आप उसके कितने कुछ ही डाल दो एक तरह से ये, वो आप उसको भर ही नहीं पाएंगे। वो ये कहेगा कि नहीं यार और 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 कितना ही बैरल डाल दो आप ये, वो कहेगा यार भरा तो नहीं बोलेगी। भाई आदमी क्या होता है, रिच है जी एक तरह से, उसका भर सकते हैं कोटा पर नहीं भर सकते ये। तो मैंने कहा जब आदमी रिच होता है ना ये, रिच यानी कि रिच चाहिए, तो मैंने कहा जब आदमी रिच होता है ये, तो मैंने कहा उसका आप कितना ही बैरल डाल दो तेल का, ये कितना ही बैरल डाल दो ये, वो यही कहेगा भरा तो नहीं, भरा तो नहीं, भरा तो नहीं, भरा तो नहीं है। तो मैंने कहा ऋचा मिश्रा के द्वारा अनफिल्ड बैरल्स लिखी गई है ये। पॉइंट क्या है? राफा, याद आया कुछ ये? राफा लिखी गई है राफेल नडाल के द्वारा। ये किसके द्वारा? राफेल नडाल, और इन दोनों के द्वारा। लेकिन ये पूछेगा नहीं है, ये हमने कल याद कर ली थी, ये अभी लेटेस्ट भी है ये, और ये पूछ सकता आगे चलकर फिर ये। उसके बाद देखिएगा पॉइंट क्या है कि चार लिखे हैं जी यहां पर, ये कितने? चार लिखे हैं ये। कैसे याद किए थे? एक बार फिर आपके लिए मैं एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि करंट के बुक्स को, करंट के अवार्ड्स को, करंट के डेटा को याद करना इतना टेढ़ा खीर है बच्चे के लिए, मतलब कि वो याद करता है दूसरे दिन भूल जाता है। और भूलता कितना है ये मैं बता दूं आपको, ये कितना सौ में से 95% डेटा है ना ये। किसी को लगे कि जी ऐसा नहीं होता है, करके देख लेना। आज ही एक काम करना, बुक्स ऑथर तो छोड़िए, इसको तो मान लो मैं पढ़ा रहा हूं, ये अवार्ड्स एंड जो मतलब जिनको जो मिला है एक तरह से, ये जो रेसिपिएंट है एक तरह से ये, उसको याद करके देखना, 20-25 याद करना, और कल शाम को है ना फिर उनका देखना ये कितने याद है एक तरह से ये।
इतना ही आएगा ये, ये भी आ जाए तो बहुत बड़ी बात है ये। तो इन चीजों को याद करने का सुंदर तरीका ये होता है कि हम इनको लिंक कर दें एक तरह से। ये बिल्कुल सही है। नंबर वन का जो आपने लिंक किया परफेक्टली सही है मेरे भाई। ये मैंने कहा बोस के, ये इन्होंने आते ही घोषणा कर दी है कि जी बोस के तो तुमने सपने चकनाचूर कर दिए ये सुभाष चंद्र बोस के एक तरह से ये। तो मैंने कहा ये हो गई चंद्रचूर घोष किसके द्वारा, मैंने कहा सॉरी इनके द्वारा बोस लिखी गई है। सेकंड बताओ जी, आकाश कंसल, ये आकाश कंसल ये किसके द्वारा, ये आकाश कंसल ये किसके द्वारा, ये आकाश कंसल ये जी। मैंने कहा आकाश कंसल परफेक्टली सही है मेरे भाई, बिल्कुल सही है। आकाश हो चाहे बंसल इंस्टीट्यूट हो, सब जो है ना क्लास दे रहे हैं, जो मान लो 2006 से दे रहे होंगे ये, तो मैंने कहा ये हो गया था क्लास ऑफ 2006 ये। उसके बाद देखिएगा थर्ड नंबर, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी और चार नंबर भी है, दोनों ही बड़ी इंपॉर्टेंट है। ये तीन नंबर बता दो कैसे करोगे ये, ऋचा मिश्रा, ऋचा मिश्रा, मैंने कहा ऋचा मिश्रा, ऋचा मिश्रा, ऋचा मिश्रा, आकाश बंसल ठीक है, आकाश बंसल आ जाएगा, बिल्कुल सही है भाई। रिच आदमी होता है ना ये, मैंने कहा जो रिच आदमी होता है ये, कितना ही तेल डाल लो, कितना ही बैरल डाल दो, तो कहेगा भरा ही नहीं, भरा ही नहीं, भरा ही नहीं है। अनफिल्ड बैरल जो है ना ये, वो किनके द्वारा, इनके द्वारा। और राफा किसके द्वारा, राफेल नडाल के द्वारा। पूछूँगा और पूछना बनता है, और बनता यह है कि द लिविंग माउंटेन किसके द्वारा लिखी गई थी ये बताइए। द लिविंग माउंटेन जो है वो किसके द्वारा लिखी गई थी, जरा कमेंट कर दीजिएगा एक बार। द लिविंग माउंटेन ये बताइए बाबा किसके द्वारा लिखी गई थी ये द लिविंग माउंटेन, जल्दी जल्दी बता दीजिएगा, जितना कमेंट करेंगे मजा आएगा क्लास के अंदर। ये बिल्कुल सही है, अमिताभ घोष के द्वारा, परफेक्टली सही है मेरे भाई, ये अमिताभ घोष के द्वारा ये लिखी गई थी, बिल्कुल सही है। और पूछना बनता था और बनता है तो पूछेंगे, और पूछेंगे ये कि मुझे बता दीजिए इंडियन इनिंग्स किसके द्वारा लिखी गई थी ये इंडियन इनिंग्स, ये इंडियन इनिंग्स ये किसके द्वारा लिखी गई थी बाबा, जल्दी कमेंट करिएगा तभी मैं आगे वाले पर बढ़ूँगा। ये जितना कमेंट आप करेंगे उतना मजा मुझे आएगा। मैंने लिखा इंडियन इनिंग्स किसके द्वारा, ये इंडियन, बिल्कुल सही है, अजय आया, सॉरी अयाज मेमन, अयाज मेमन, ये आया ना जैसे ये मेमो दे दिया उसको भाई साहब, ये तो आयाज, अयाज मेमन के द्वारा ये लिखते हैं, देखते हैं। जनरल जय जय सिंह रिटायर्ड हो गए जी ये, और इनके द्वारा लिखी गई है मैकमोहन लाइन। क्या है मैकमोहन लाइन? ये पहले तो मुझे बता दो कि ये जो मैकमोहन लाइन है ना ये वो कौन से देशों के बीच में है, ये देखता हूँ मैं किसको याद आता है ये मैकमोहन लाइन, ये ये बता दीजिए मुझे। मैकमोहन आप पढ़ते होंगे ज्योग्राफी, शायद पढ़ा होगा, एग्जाम में पूछा हुआ कंफर्म है ये। मैकमोहन जो लाइन है वो कौन से दो देशों के बीच में है ये बताइए जी।
मैंने कहा मैकमोहन लाइन जो है आप कह रहे हैं इंडिया और चाइना के बीच में, ये भारत चाइना बात एक ही है जी मेरे भाई। हाँ, इंडिया चाइना भारत चाइना, ये बिल्कुल सही है जी। ये भाई साहब ये लाइन बना देना इन दोनों देशों के बीच में। ये मैंने कहा इन दोनों के देशों के बीच में जिसने भी ये मैकमोहन लाइन बनाई है ना, ये हम तो आज उसकी जय जय करते हैं जी। क्या करते हैं? जय जय हो भाई साहब, बचे हुए हैं, बचे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं अभी है। मैंने कहा जिसने बनाई है मैकमोहन लाइन उसकी आज हर कोई क्या करता है, जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो, जय जय सिंह के द्वारा मैकमोहन लाइन लिखी गई है ये। उसके बाद देखिएगा पॉइंट क्या है, मैंने कहा पॉइंट क्या है, पॉइंट यह है कि कुछ इस तरीके से लिखा गया है नवदीप सिंह गिल, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट ये नवदीप सिंह, हाँ नवदीप सिंह जो है, मैंने कहा वो किसके द्वारा, इन सॉरी इनके द्वारा लिखी गई गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा। किसके द्वारा? गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा लिखी गई है नवदीप सिंह गिल के द्वारा। आप बोले कि जिसको याद कैसे करे ये, देखो जी इसमें एक भी पॉइंट अगर हम याद कर लेते हैं एग्जाम में हिट करेगा डायरेक्टली आपके ये। कैसे करेगा ये, आप मुझे बता दीजिए कि जी नीरज किसको बोलते हैं हम। ये नीरज सुना होगा आपने, नीरज, जलज, पंकज, सरोज सुना है, छोटे छोटे क्लास में हिंदी में पढ़ा करते थे पर्यायवाची शब्द, सुना है पॉइंट ये, नीरज, जलज, पंकज, सरोज, मैंने कहा सुना है पॉइंट ये, हाँ किसके होते हैं ये पर्यायवाची? ये कमल के होते हैं, परफेक्टली सही है मेरे भाई ये। और कमल खिलता कहाँ है? कीचड़ में खिलता है। कीचड़ क्या होता है? अरे गीला होता है ये। मैंने कहा क्या होता है? गीला होता है। ये तो गिल के द्वारा लिखी गई थी ये। मैंने कहा नीरज यानी कि, मैंने कहा अरे कमल, और कमल कहाँ खिलता है? कीचड़ में। कीचड़ क्या होता है? गीला होता है। तो यही तो इसका आंसर है। तो मैंने कहा किसके द्वारा लिखी गई है? गिल के द्वारा ये। उसके बाद देखिएगा डॉक्टर किरण बेदी, सबका नाम सुना हुआ है ये। मैंने कहा सबका नाम सुना हुआ है, किसी रण के अंदर इनको भेज दो ये भेद कर निकल जाती है बिना डरे। मैंने कहा भारत की पहली आईपीएस है। मैं गलत बोल रहा हूं तो मुझे वही रोक देना, क्योंकि मैंने कहा जी मैं टीचर हूं इंग्लिश का ही है। मैंने कहा भारत की पहली महिला आईएएस की बात करें तो क्या यही है? मैंने कहा भारत की पहली महिला आई सॉरी आईपीएस ही, आईएएस नहीं आईपीएस ही है, क्या यही है? अगर मैं गलत हूं, हाँ हाँ फर्स्ट आईपीएस ही, हाँ फर्स्ट आईपीएस ही है ना? हाँ बिल्कुल सही है जी। मैंने कहा मैंने कहा पहली आईपीएस, और आईपीएस का क्या मतलब पुलिस के अंदर है जी, इंडियन पुलिस सर्विस है एक तरह से ये। तो मैंने कहा पुलिस के अंदर है, इनको किसी रण में भेज दो आप ये, भाई साहब ऐसे भेद कर निकल जाते थे ये। मैंने कहा किसी भी, मैंने कहा भारत की पहली जो महिला आईपीएस थी ये, मैंने कहा पुलिस की बात कर रहे हैं ये, मैंने कहा इनको किसी भी रण में भेज दो आप ये, ये भेद कर निकल जाते थे ये। इसका मतलब क्या इनको डर लगता था? नहीं लगता था ये, ये निडर शासन करते थे ये। तो मैंने कहा निडर शासन किसके द्वारा? डॉक्टर किरण बेदी के द्वारा। ये लिखा है, लिखा क्या है मैं बता दूं, Anand with author journalist Sushant Ninan. अच्छा एक मिनट रुकिएगा, ये थोड़ा सा गलत है यहाँ। पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है, अच्छा हाँ ये आनंद के द्वारा ये, हाँ यही पूछेगा ये, ये नहीं पूछेगा ये, इसको हटाइए ये। मैंने कहा ये माइंड मास्टर ये जो कि हमने कल याद किए थे ये, मैंने कहा माइंड मास्टर जो कि हमने कल याद किए थे ये कौन सा था? वो विश्वनाथ आनंद। ये तो ये आनंद के द्वारा लिखी गई, ये भी अभी करंट के अंदर ही पॉइंट है जी। ये कितने चार पॉइंट यहां लिखे हुए हैं ये, पहले मुझे बता दो एक नंबर का कैसे लिंक किया था, फिर हम देखते हैं आपके लिए एक अच्छा सा पॉइंट बताएंगे ये। बताइए, general J J Singh, McMahon line, जल्दी जल्दी बता दीजिए ताकि मजा आता रहे जी हमें भी ये, और पढ़ाने का जब मजा आता है तो उसका एक अलग ही आनंद आता है जी। बताइए क्या बताएंगे? <laughs> जनरल जे जे सिंह ये मैकमोहन लाइन ये क्या करेंगे इसका आप ये McMahon line, McMahon line. हाँ आज मुझे लग रहा है फिर गड़बड़ हो गई है, मुझे कमेंट जो है वो आपके सारे आ रहे हैं, लेकिन मुझे चक्कर क्या है यार, ये कल भी इसी टाइम हुआ था, कोई और क्लास तो स्टार्ट नहीं हो रही है। हाँ अब ठीक है ये, हाँ क्या कह रहे हैं, मैकमोहन लाइन खींची थी तो जय हो जय हो। हाँ कुछ टाइम अब नहीं होगा ये टाइम, वो पता नहीं इस टाइम को क्या तो क्लास और चल रही होगी वहां गुरुकुल के अंदर ऑनलाइन ये। हाँ मैंने कहा क्या कह रहे हैं आप ये, हाँ मैकमोहन लाइन खींची थी तो जय हो जय हो जय हो जय हो, उसकी जय ही करते हैं जी हम ये। मैंने कहा उसके बाद देखिएगा ये कौन सा था, मैंने कहा लिखा है यहां पर ये क्या, मैंने कहा लिखा है यहां पर नवदीप सिंह गिल। कैसे लिंक किया था हमने इसको ये बता दिए। नीरज मतलब कमल, कमल खिलता है पानी में, ये तो मैंने कहा हो गया ना ये गिल यानी गीला, गीला क्या होता है पानी तो होता ही है, तो ये हो गया यहां से ये। डॉक्टर किरण बेदी, बताइए डॉक्टर किरण बेदी के द्वारा लिखी गई है निडर शासन, ये इसका क्या करेंगे आप ये जल्दी बताइएगा, मजा आएगा तभी ये। हाँ डॉक्टर किरण बेदी के द्वारा निडर शासन ये लिखी गई है, फियरलेस गवर्नेंस जिसको हम बोलते हैं, ये बिल्कुल सही है। ये किसी रण में भेज दो इनको भेज जाएगी ये। अब जो किसी रण में अगर भेद जाए यानी कि किरण बेदी, इसका मतलब भेद जाना मतलब बिना डरे यानी कि निडर शासन है एक तरह से ये। मैंने कहा चौथा है आनंद, ये यही याद करना, ध्यान रखना, यही पूछेगा ये। मैंने कहा क्या लिखा गया माइंड मास्टर, जो कि हमने कल भी याद किया था। ये पॉइंट क्या है, ये भी अच्छा पॉइंट है ये, धीरेन्द्र के झा, धीरेन्द्र के झा, इन्होंने लिखा था गांधीज असेसिन, यानी कि गांधी का हत्यारा। कुछ ऐसा ही होगा, बिल्कुल अजी है। मैंने कहा गांधी का हत्यारा किसके द्वारा लिखी गई थी? धीरेन्द्र के, मैंने कहा धीरेन्द्र के झा के द्वारा ये। अब बोले याद कैसे करें ये? धीर का मतलब होता है धैर्य, धीर का अर्थ निकलता है धैर्य, धीर का अर्थ निकलता है धैर्य, एंड का मतलब होता है अंत। जब गांधी जी की हत्या कर दी गई, पूरे देश के अंदर ऐसे हाहाकार मार दिया गया कि किया किसने, किया किसने आखिर ऐसा ही है। किसी बड़े सज्जन व्यक्ति ने कहा भाई धैर्य रखो, न्याय होता है इस देश के अंदर, चाहे एंड में जाकर क्यों ना हो। एक तरह से ये धीरेन्द्र, धीरेन्द्र, धीर एंडर, धीर एंडर, धीर एंडर, अरे धैर्य रखो, गांधी जी के हत्यारे का भी पता चलेगा एंड में जाकर ही भले ही पता चले, धैर्य तो रखो। तो धीरेन्द्र के द्वारा लिखी गई है गांधी से, गांधी असिन, यानी कि गांधी का हत्यारा ये, ये इंपॉर्टेंट है। ये प्रियम गांधी मोदी, प्रियम गांधी मोदी क्या है? नेशन टू प्रोटेक्ट। ये प्रोटेक्ट यानी होता बचाना, नेशन यानी कि देश। इस देश को अब तक केवल दो ही लोगों ने बचाया है। ये बताओ किसने बचाया है? या तो मेरे प्रिय गांधी परिवार ने बचाया या मोदी जी बचा रहे हैं। ये क्या कोई और दूसरा आया है क्या अभी तक? ये बताइए। मैंने कहा इस देश को, ये इस देश को प्रोटेक्ट कौन कर रहा है जी? पहले गांधी परिवार ने कहा किया था तो यह आ गया गांधी है। मैंने कहा अब मोदी जी कर रहे हैं तो मैंने कहा यह आ गया जी प्रियम गांधी मोदी के द्वारा लिखी गई है आ नेशन टू प्रोटेक्ट। ये उसके बाद देखिएगा लिखा है जिम्मी सोनिक, ये इनके द्वारा लिखी गई है द फाउंडर। ये क्या होगा? जिम्मी सोनिक के द्वारा लिखी गई है द फाउंडर. ये अब बोलेगे जी इसको कैसे याद करें, तो देखो जी इसको ऐसे याद कर लेते हैं। ये जब मैं जिम में गया ना ये, तो मुझे तो वो सोना, उसको हमेशा मैं तो सोता हुआ ही पाता हूँ। ये मैंने कहा जब भी जिम के अंदर जाता हूं मुझे वो कैसे मिलता है? सोता हुआ ही मिलता है। ये देखो जी जिम में जैसे ही मैं गया वो तो हमेशा सोना ही सोना दिखता है उसको, तो मुझे तो हमेशा सोना ही मिलता है जी उसका। ये फाउंडर, ये फाउंडर यानी मिलना ही है। तो द फाउंडर किसके द्वारा? जिम्मी सोनिक के द्वारा। ये रस्किन बॉन्ड, ये भी इंपॉर्टेंट है, करंट वाले तो सारी इंपॉर्टेंट है ये, एक तरह से बोले तो ये। मैंने कहा रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया है। अच्छा रस्किन बॉन्ड की बुक पूछता भी है एग्जाम के अंदर ये। मैंने कहा रस्किन बॉन्ड हुआ, शशि थरूर हुआ, ये कुछ तो ऐसे फेमस है जिनके ज्यादातर पूछा ही पूछा करता है एक तरह से ये। मैंने कहा रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखी गई है a little book of India, a little book of India, a little book of India, a little book of India.
तो देखो जी, अगर छोटी किताब लिखोगे ना, भारत की अगर छोटी किताब लिखोगे तो किन किन का पता है कि ये रूस जाएंगे ये। मैं इनका पॉइंट को पॉइंट को समझिएगा ये मैं क्या कहना चाह रहा हूं ये कि रूस का मतलब क्या होता है, रूस जाना। क्या कहना चाह रहे हैं, रूस जाना, समझ रहे हैं ना ये? नहीं समझे तो आप कमेंट कर देना। रूसने का मतलब होता है नाराज हो जाना। एक तरह छोटा बच्चा होता है रूस गया जी एक तरह से ये। अरे ये रूस गए मैं किन किन को बनाऊं, मैंने कहा ये मैं किन किन को बनाऊं तो बंद कर लिखना यार, ये भारत के बारे में लिखना है तो थोड़ा बड़ा ही लिखा कर, छोटा मत लिखा कर एक तरह से ये। मैं किन किन को मनाऊं अभी ये, तो बंद करो यार रस्किन, तो बंद कर इसको, ये फालतू में यार ड्रामा लगा रखा है ये। किन किन को मनाऊं, ये रूस जाएंगे, भारत वाले हैं ये, थोड़ा थोड़ा लिखोगे नहीं, सबके बारे में बड़ा लिखा करिए। तो लिटिल बुक ऑफ इंडिया किसके द्वारा, रस्किन बॉन्ड के द्वारा। ये कितनी लिखी है, चार लिखी है ये, बताइएगा जरा। धीरेन्द्र के झा किसके, इसके द्वारा लिखी गई है ये गांधीज असेसिन यानी कि गांधी का हत्यारा। ये सेकंड नंबर पर लिखा पीएम गांधी मोदी, इनके द्वारा लिखी गई है nation to protect, Jimmy Soni के द्वारा the founder, और चार नंबर पर लिखा रस्किन बॉन्ड, इनके द्वारा लिखी गई है लिटिल बुक ऑफ इंडिया। बताइए जी क्या करेंगे ये, कैसे लिंक किया था ये? बस मैं फिर कह रहा हूं, आप, आप जो क्वेश्चन लाऊंगा नहीं, एक्चुअली मेरे से गलती क्या हो गई है कि मुझे इसमें क्वेश्चन डालने थे ये, लेकिन मेरे माइंड से स्लिप हो गया, मैंने टाइप भी करवा दिए थे इनके क्वेश्चन, ये सारे जितने भी बनने थे ना इनके टोटल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मैंने बनवा दिए थे ये। तो मैं कोशिश ये करूं कल वाली स्लाइड के अंदर इनको डलवा दूं ये। बताइए धीरेन्द्र के झा, और हाँ कह रहे कि आपके धैर्य एंड में बिल्कुल सही है जी, एक तरह सही है, बिल्कुल ठीक है, हाँ परफेक्टली सही है। अरे गांधी का हत्यारा पकड़ा जाएगा, धैर्य रखो, एंड में ही सही पकड़ा जाएगा, धीरेन्द्र, धीरेन्द्र यानी कि धीरेन्द्र के द्वारा ये। मैंने कहा इस देश को केवल प्रोटेक्ट करने का काम अगर किया है ना ये, मैंने कहा अगर काम किया देश को प्रोटेक्ट करने का तो वो मेरे प्रिय या तो गांधी ने, गांधी परिवार ने किया या मोदी जी कर रहे हैं जी, अभी दो ही लोगों ने किया है, ठीक है। पॉइंट क्या है, तीन नंबर, जिम्मी सोनी। मैंने कहा, मैंने कहा जिम्मी सोनी, जिम्मी सोनी, इसका कैसे किया था हमने? हाँ गांधी मोदी, ठीक है जी, बिल्कुल सही है। आप बस यही काम करना, आपके दिमाग में फिट हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा ना जैसे दिखेगा आप सीधा क्लिक कर देंगे जी ये इसका आंसर है, ये बिल्कुल सही है। जिम में जब भी जाता हूं मुझे सोना हुआ सोता हुआ पाया जाता है, वो मिलता है जी, फाउंड यानी मिलना एक तरह से ये। मैंने कहा पांच चार नंबर रस्किन बॉन्ड, ये इनके द्वारा लिखी गई है लिटिल बुक ऑफ इंडिया। क्या लिखी गई है? Little book of India. अरे भाई किन किन न मनाऊंगा मैं, ये देश में सारा लोग रोज जाएगा, थोड़ा थोड़ा मत लिखा कर, ज्यादा लिखा कर जब भी लिखना हो इंडिया के बारे में ये। तो a little book of India किसके द्वारा? रस्किन बॉन्ड के द्वारा। ये पॉइंट क्या है? रो खन्ना, इनके द्वारा लिखी गई है dignity in a digital age, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। करंट की तो हाँ मैंने कहा करंट की तो सारी बुक इंपॉर्टेंट है जी, ध्यान रखना ये। तो हम क्या कर रहे हैं, इसमें फिक्स वाले भी करवा रहा हूं आपको और करंट वाले भी करवा रहा हूं ये, ताकि मैटर बाहर जाने के चांसेस ना रहे। ये मेरी कोशिश यही रहेगी, बाकी ऊपर वाला जाना ही है। मैंने कहा रो खन्ना ये देखो जी, आजकल क्या होता है, ये डिजिटल एज ऐसी आ चुकी है ये कि छोटे बच्चे को अगर आप कोई खाना खिला रहे हैं ना, ये ये डिजिटल एज ऐसी आ चुकी है, ये ये एज ही ऐसी आ चुकी है एक तरह से ये कि मतलब आजकल डिजिटल सॉरी आजकल एज जो है ना वो इस तरीके से आ चुकी है कि डिजिटल जमाना है ये। छोटे बच्चे को अगर आप यूं मान के चलिए कि एक तरह से ये मोबाइल देंगे नहीं, नहीं एक अगर मोबाइल नहीं देंगे, मोबाइल मतलब डिजिटल एक तरह से, अगर नहीं देंगे नहीं खाना ही नहीं खाएगा बंदा, रोने लग जाएगा ये, रो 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 खन्ना खाना खन्ना खाना, अरे रोने लग जाते हैं आजकल के बच्चे ये खाना बोले कि नहीं क्या डिजिटल मोबाइल चाहिए, मोबाइल चाहिए, डिजिटल एज आई ऐसे चुकी है। तो मैंने कहा रो खन्ना के द्वारा dignity in a digital age ये लिखा है जयंत घोषाल, ये इंपॉर्टेंट कर लेना जी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मैंने कहा ममता बियॉन्ड 2021, यानी कि ममता बियॉन्ड 2021 जो लिखी गई है वो ये लिखी गई है जी। और देखो जी ममता के घोंसले में सारे फंस गए थे जी एक तरह से ये, या मैंने एक और बनाया था ये, इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, ये कैसे कर सकते हैं ये अंत में देखो जी, ये बात करते हैं वेस्ट बंगाल के जब इलेक्शन हुए थे ये, मैंने कहा मैंने कहा वेस्ट बंगाल के जब इलेक्शन हुए थे तो आपको पता है अंत में जय किसकी हुई थी? मैंने कहा अंत में जय ममता की हुई थी मेरे भाई। ये सब अंत में जय, जय अंत में किसकी हुई थी? ममता की हुई थी। ये ये लास्ट में घोषणा भी कर देगी, सारे घोषणे में फंस गए थे ममता के एक तरह से ये। या देखो ऐसा भी कर सकते हैं, कैसे पक्षी होता है ना, पक्षी है तो पक्षी की जो माँ होती है एक तरह से, पक्षी पक्षी कह लेते हैं ये। तो मैंने कहा जी माँ होती है ना, उसे इतनी ममता होती है ये कि वो हमेशा घोंसले के अंदर ही रहती है जी, अपने बच्चों की सुरक्षा करने के लिए। तो मैंने कहा ममता वाला जो पॉइंट है वो जयंत घोषाल के द्वारा ये पॉइंट क्या लिखा है कि राहुल, ये भी इंपॉर्टेंट है ये, राहुल रामा गुंडम क्या लिखा है एक तरह से, जॉर्ज फर्नांडिस का जीवन और समय, जीवन और समय, अच्छा ये लिखा है जी इनके द्वारा ये, अच्छा इनके द्वारा लिखी गई है जॉर्ज फर्नांडिस, ये जॉर्ज फर्नांडिस, ये मैंने कहा जॉर्ज फर्नांडिस, ये लिखी गई है राहुल, राहुल रामा गुंडम। ये देखो जी, ये ध्यान रखना हम इनसे लिंक नहीं कर रहे हैं, कोई माइंड मत करना। ये आपने नाम सुना होगा, एक एक्ट्रेस है जैकलिन, जैकलिन में जैसे स्टार्ट होता है ये जैकली, जैकलिन फर्नांडिस, ये सुना होगा आपने, वही फर्नांडिस यही है एक तरह से ये। तो ये क्या करती है, अपने बॉडीगार्ड रखती है ये, भाई अपनी लाइफ का सवाल है, टाइम ऐसा चल रहा है एक तरह से ये। तो मैंने कहा ये क्या करती है, गुंडे रखती है जी, एक राहुल नाम का है और एक इस नाम का गुंडा है जी। है मैंने कहा एक तो इस नाम का और एक इस नाम के गुंडे रखती है, मतलब गुंडे का मतलब एक तरह से यूं कह सकते हैं बॉडीगार्ड रखती है एक तरह से ये। हाँ मैंने कहा ये कौन सी क्या कह रहे हैं, जुलाई में आई थी। जो भी है बुक ये सारी करवा दूंगा, उसके बाद आप अक्टूबर से लेके और मुझे बता देना कि जी अगस्त तक जो है बोलेगी ये छूट गए, वैसे छूटेगी नहीं कोई से भी है, सारे करवा दूंगा ये। मैंने कहा जैकलिन फर्नांडीज यानी कि जे यानी कि जॉर्ज फर्नांडीज अपने बॉडीगार्ड के रूप में किसको रखती है, एक तरफ तो राहुल को रखती है, यानी कि एक तरफ कांग्रेस पार्टी को रखती है, एक तरफ राम टाइप के रखती है ये। तो मैंने कहा जी एक तरह से यूं कह सकते हैं ये, ये यूं कह सकते हैं, इसको छोड़ो, ये बीजेपी और कांग्रेस को छोड़ो एक तरह से आप, तो हम तो ऐसा करते हैं जी, ये फालतू का मैटर बनाइए। मैंने कहा जॉर्ज फर्नांडीज यानी कि जैकलिन फर्नांडीज, तो जैकलिन जो फर्नांडीज है एक तरह से ये है ये। मैंने कहा जी ये क्या करती है जनरली ये कि दो प्रकार के गुंडे रखती है एक तरह से, एक ऐसा गुंडा और एक ऐसा गुंडा, ये ज्यादा कुछ इसमें बताएंगे नहीं है क्योंकि दिक्कत पैदा हो जाए फालतू में। ये जय साई दीपक, ये इंडिया that is Bharat, कि जी Bharat India that is Bharat, ये बुक है, इसका नाम ये है। किसी ने कहा है बोले कि जी जय साई दीपक किसके द्वारा लिखी है, जय साई दीपक, ये जय साई दीपक, ये बात सही है बिल्कुल ये कि जी ये भारत है, ये भारत ही है। किसी ने कहा इंडिया नहीं, ये वो भारत है अब कि जहां दिवाली के दिन, जहां दिवाली के दिन ही नहीं कोरोना काल में भी दीपक ही दीपक जलाए थे जी। ये भारत है, दुनिया को दिखाया था हमने ये इंडिया that is Bharat, कि इसको भारत क्यों कहते हैं ये कि यहाँ के लोग जो है ना ये सारे दीपक जलाए थे मोदी जी के कहने पर। ये बात सही है ये, तो मैंने कहा सही है ये बिल्कुल बात ये कि दीपक जलाए थे, ये इंडिया that is Bharat, ये इसको बोलते हैं भारत बोले कि जी ये। तो मैंने कहा जय साई दीपक के द्वारा इंडिया that is Bharat, ये कितनी लिखी है, चार पॉइंट लिखे हैं यहां पर। ये आप मुझे एक बार बता दीजिए कैसे कैसे हमने लिंक किया है ये बताइएगा। ये आपके पास में ये पॉइंट लिखे हैं, यहां चार पॉइंट इस जगह लिखा हुआ है ये। हाँ हाँ ये पॉइंट भी सही है कि ये भारत है जहां पर साईं बाबा के भी दीपक जलाते हैं जी, एक तरह से ये खतरनाक है ये, बिल्कुल सही है। और बताइए, बिल्कुल सही है, dignity in our digital age, बिल्कुल सही है जी। भाई ये एज कैसे डिजिटल आ चुकी है, बच्चे रोने लग जाते हैं खाना खाते नहीं नहीं मैंने कहा मम्मी मेरे को मोबाइल चाहिए, तो मैंने कहा ये डिजिटल एज वाला मामला है जी एक तरह से ये, यहाँ रोने लग जाते हैं बच्चा खाना खाते खाते ही, तो मैंने कहा रो खाना ही है। सेकंड नंबर क्या करोगे, जयंत घोषाल के द्वारा ममता बियॉन्ड 2021, ये बताइए ममता बियॉन्ड 2021 ये किनके द्वारा, जयंत घोषाल के द्वारा, ये जयंत घोषाल के द्वारा ये। रोते खाना टाइम डिजिटल मोबाइल, ठीक है, जब बच्चे डिजिटल मोबाइल नहीं देते तो वो थोड़ा सा रोने लगे, ठीक है जी मोबाइल ना मिले, बिल्कुल ठीक। अंत में देखो विजय किसकी हुई थी ये, अंत में इन्हीं की हुई, जय जय इन्हीं की हुई, फिर ये सब घोंसले में फंस गए इनके एक तरह से ये, किनके, ममता के ये। और या फिर ममता होती है जी एक पक्षी के अंदर, ये इतनी ममता होती है कि अपने घोंसले में जाकर बच्चे को संभालती है एक तरह से कि ये जीवता है कि नहीं, यानी जी, जी रहा है कि नहीं जी रहा है। तो मैंने कहा जयंत घोषाल के द्वारा ममता बियॉन्ड 2021, ये तीन नंबर लिखा है ये जैकलिन फर्नांडीज यानी कि जॉर्ज फर्नांडीज एक तरह से ये। मैंने कहा ये दो प्रकार के बेसिकली अपने बॉडीगार्ड रखती है, एक तरह से इस तरीके का, एक इस तरीके का ये। मैंने कहा देखो जी चार नंबर लिखा ये कि जी ये वो भारत है, ये इंडिया that is Bharat ये, यानी इंडिया that is Bharat ये, यानी कि मतलब कहना ये चाह रहा है ये कि जी ये वो भारत है जहां लोग साईं बाबा के भी दीपक जला देते हैं। ये कनेक्शन भी खतरनाक था। या मैंने कहा वो भारत है जहां बिल्कुल बात सही है ये कि लोग मोदी जी के कहने पर भी कोरोना में भी दीपक जला दिए थे ये। तो मैंने कहा जी ये पॉइंट होगा इस जगह ये। उसके बाद देखिएगा ये, चलो जी इसको आप देखो एक ऐसे भी कर सकते हैं ये क्या, जॉर्ज फर्नांडीज यानी कि जैकलिन फर्नांडीज। भाई जैकलिन फर्नांडीज को अगर यहां रहना है ना तो देखो जी दोनों पार्टियों की बात माननी पड़ेगी, ये किसकी, राहुल की भी माननी पड़ेगी और भगवान राम की भी माननी पड़ेगी जी। ये मैंने कहा किसकी, भगवान राम की भी माननी पड़ेगी, इधर राहुल की भी माननी पड़ेगी, दोनों पार्टी की बात माननी पड़ेगी जी। यहां तक कोई दिक्कत है याद करने में, थोड़ा सा और ध्यान रखिएगा क्लास को, इसको और पीछे वाली क्लास को। ये पीछे वाली क्लास को मैं फुल स्पीड में लेके चल रहा था और इसको नहीं लेने के पीछे कई वजह है। ये वजह क्या है कि मैंने कहा इसमें नाम अटपटे देखने को मिलेंगे, लेकिन एग्जाम में आपके साथ कोई दिक्कत नहीं होगी, आप सीधा क्लिक करेंगे और इसका सीधा एग्जाम्पल मैं आपको कल क्लास के अंदर लाइव ही बता दूंगा। ये फिलहाल यहां तक कोई दिक्कत है आपको याद करने में तो आप अपना कमेंट कर सकते हैं ये कि जी हमें ये दिक्कत है। हाँ, धीरे चलने के पीछे वजह है ये, क्यों? क्योंकि लिंक ही इसी तरीके से चलता है इसके अंदर ये। हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लियर है, ठीक है जी, हाँ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है ना ये। हाँ, तो अगली बुक हम करेंगे कल, नहीं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, मतलब याद हो रहा है, I have not any problem, ठीक है जी। क्या कह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है देसी वाला, ठीक है जी, नहीं सर ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ठीक है। अच्छा एक काम करेंगे मेरा ये, वैसे मैंने आज तक कहा नहीं वैसे ये किसी स्टूडेंट को ऐसा है कि वीडियो के अंदर कभी बोला हो ये, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है आपसे ये, वो रिक्वेस्ट समझिए आप कुछ भी समझिए, आपका मन करे तो ये, अगर आपको चीजें याद हो रही है, समझ नहीं है, हाँ मैंने कहा अगर आपको चीजें याद हो रही है तो मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आपके कोई फ्रेंड तो होंगे, ये तो कंफर्म है, ये आप इनको एक बार शेयर जरूर करिएगा, ये वो एक बार देखे तो हो सकता है एडमिशन हो भी जाए यहाँ पर। ये मैंने कहा मैं आज तक मैंने कोई बोला नहीं हूँ ये चीज, मैं आप किसी वीडियो में आप मुझे बता देना कि जी आपने इसमें बोला, ये आज तक मैंने नहीं बोला, ये रिकॉर्ड है मेरा ये, लेकिन मैं पहली बार बोल रहा हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये चीज बहुत डिफरेंट जाएगी, कई बच्चों को इसका बेनिफिट हो सकता है एक तरह से इसका ये, अगर आपका मन करे तो। बाकी मैं ये नहीं कह रहा आपसे कि जिन्हें करना ही है वो तो है ही नहीं है।
आपका अगर मन करे तो आप करिएगा ये, मैं यकीन मानिएगा बहुत मजा आएगा आपको इसमें, ये उसको भी लगेगा कि वाकई में चीज बड़ी आसान है ये। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि आने वाले टाइम में जो है ना ये रेलवे की वैकेंसी भी बड़े लेवल पर आ रही है, लोको पायलट की जो वैकेंसी है ना ये बड़े लेवल पर आ रही है, बहुत बड़े लेवल पर ही है। लेवल का मतलब कि ज्यादा वैकेंसी आ रही है इसी तरीके से ये, उसमें भी खेल पूरा इसी का होगा, स्टैटिक का भी खतरनाक लेवल पर रहता है ये। तो मैं इसीलिए कह रहा हूं कि अगर आपको लगे कि नहीं ये चीज सही है, ये आज तक मैंने इंग्लिश में नहीं बोला, लेकिन मैं इस सब्जेक्ट में जरूर मैं बोल रहा हूं ये, क्योंकि यहां मैंने टारगेट सेट कर लिया है कि इतना खतरनाक लेवल पर मैं इस टॉपिक को, टॉपिक वाले सब्जेक्ट को लेके जाऊंगा कि कल्पना भी नहीं कर पाएगा बंदा एक तरह से ये। हाँ, ओशियन गुरुकुल के टीचर कॉपी कर रहे हो, कॉपी करने वालों को करने दो, ये हमारा एक चीज मानना है। आज तक मैंने कभी स्ट्राइक नहीं डाली किसी के ऊपर, बहुत सारे मेरे यूट्यूब पर आए हुए हैं ये चैनल पर ये कि जी ये तीस परसेंट ये चालीस परसेंट ऐसे ऐसे यूज कर रहा है, इस तरीके से आया हुआ है ये, लेकिन मैंने कभी नहीं किया ये, क्योंकि कॉपी कर रहा है इसका मतलब ये कंफर्म है कि जी हम सही है, समझ रहे हैं, हाँ हम सही है ये, तो हमें उसकी दिक्कत नहीं है। कंपटीशन बढ़ने का डर लगता है मेरे भाई, कैसी बात कर रहे हो आप ये, क्या मेरे एक के पढ़ाने से आपको कंपटीशन बढ़ जाए, बढ़ जाएगा ये? मुझे नहीं लगता कि ऐसा हो जाएगा। आप सोच को थोड़ा सा बढ़ाइए बंसल साहब। हाँ, तो मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि इसमें मैं आपको बता दूं, पिछली क्लास जब मैंने आपको दी ना एक घंटे की, अट्ठारह घंटे से ऊपर मेहनत की मैंने उसमें, ये मैं मिनिमम बता रहा हूं अठारह घंटे ये इस क्लास को मैं दे रहा हूं, तो ऐसा मत देखना आप ये कि सर को तो आना है ग्यारह बजे, दस बजे आना है, पढ़ाना है। मेरे भाई इतना एफर्ट लगाना पड़ता है कभी कभी तो दिमाग में रात को ही जो है ना ये ऐसे ही घूमता रहता है कि यार कल क्लास है, कल क्लास है, कोई कनेक्शन जो है ना ये साला कोई कमजोर तो नहीं रह रहा अपना, ये कनेक्शन को चेंज करे है। आप मानते नहीं होंगे रात को तीन बजे अरे बोलेगा अच्छा तो नहीं बज गई कहीं है, मतलब ऐसी चीजें हो रही है। तो मैं ये चाहता हूं कि मैंने इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे ये कि आप एक बार इसको शेयर जरूर करिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि वो एडमिशन ले, मैं उस चीज की कह नहीं रहा किसी सूरत में ये, क्योंकि अगले को जमेगा ना चीज अच्छी है तो वो वैसे ही ले लेगा ये, लेकिन आप करेंगे तो मेरे थोड़े से इसमें हेल्प होगी और मैं चाहता हूं कि इसको बड़े लेवल पर हम लेकर जाएं एक तरह से ये। तो मैं मिलूंगा आपसे कल इसी टाइम पर ये, और इसी टाइम पर अगली बुक करेंगे ये, और करंट करेंगे कोई करेंगे देख लेंगे ये, क्योंकि करंट की बुक ज्यादा है, इसमें क्वेश्चन आएगा ये, तो पहले एक बार मैं करंट को फिनिश ही कर लेता हूं ये। फिक्स वाले में तो ट्रिक जो है बड़ी खतरनाक बनती है वैसे ही है। ठीक है, मैं मिलूंगा दोस्त आपसे कल। ओके जी, राम राम जी। जी ओके, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस चीज के लिए।